सीजीआई में दूसरे स्वायत्त मानव रहित विमान का खुलासा राज्य के स्वामित्व वाली हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड एचएएल द्वारा नहीं किया गया है। फिर भी ये घोषणा की गई है कि कैट्स वॉरियर, एक स्वायत्त विंगमैन ड्रोन, जिसका वजन 1600 किलोग्राम है और ऑटो टेक ऑफ और लैंडिंग में सक्षम है, 2024 के अंत या 2025 की शुरुआत में अपनी पहली उड़ान भरेगा। HAL combat air teaming system कार्यक्रम में कैट्स योद्धा शामिल है। माना जाता है कि इसका काम 2019 की शुरुआत में राज्य के स्वामित्व वाली एचएएल और न्यू स्पेस आरएनडी नामक एक भारतीय निजी फर्म के बीच एक सार्वजनिक निजी साझेदारी पीपीपी के हिस्से के रूप में शुरू हुआ था। एचएएल ने कैट्स वॉरियर्स में 400 करोड़ का शुरुआती निवेश किया है और एयरो इंडिया 2021 में पहली बार एक पूर्ण स्तरीय मॉकअप मॉडल का अनावरण किया गया था। कैट्स वॉरियर एक स्वायत्त विंगमैन ड्रोन होगा जो विमान वाहक पोत से जमीन और समुद्र पर उड़ान भरने और उतरने में सक्षम होगा। यह आईएएफ के मौजूदा लड़ाकू प्लेटफार्मों जैसे तेजस, एस यू थर्टी एम और जगुआर के साथ काम करेगा, जो इसकी मातृशक्ति के रूप में काम करेगा। वॉरियर मुख्य रूप से भारतीय वायुसेना द्वारा उपयोग के लिए है, हालांकि एक छोटा संस्करण भारतीय नौसेना के लिए डिजाइन किया जाएगा। इसे मदरशिप द्वारा नियंत्रित किया जाएगा और स्काउटिंग, दुश्मन की आग को अवशोषित करना, यदि आवश्यक हो तो आंतरिक और बाहरी तोरण हथियारों के साथ लक्ष्य पर हमला करना, या लक्ष्य में दुर्घटनाग्रस्त होकर खुद को बलिदान करना जैसे मिशन को अंजाम देगा। ये 350 किलोमीटर के लड़ाकू दायरे वाले मिशनों के लिए वापस उड़ान भरेगा और यह 800 किलोमीटर के लड़ाकू दायरे वाले मिशनों के लिए लक्ष्य में दुर्घटनाग्रस्त होकर खुद को बलिदान कर देगा। क्योंकि यह एक मानव रहित संपत्ति है, इसे लक्षित किया जा सकता है और बलिदान किया जा सकता है यदि इसे क्षेत्र में वापस नहीं भेजा जा सकता है। वॉरियर एलसीए के लिए एक सेंसर एम्पलीफायर के रूप में काम करेगा, जो मानव युक्त विमान के आगे उड़ान भरेगा और एलसीए को जानकारी वापस भेजने के लिए अपने सेंसर का उपयोग करेगा। कैट्स योद्धा दो कार्यक्रम का वर्तमान डिजाइन अवधारणा चरण से है और यह अभी भी विकास के प्रारंभिक चरण में है। भविष्य के सुधारों में और अधिक संशोधन शामिल होने का अनुमान है। कैट्स वॉरियर के उन्नत हथियार, सेंसर, नेटवर्किंग और युद्ध प्रबंधन क्षमताएं, छिपे हुए एंटीना और समग्र संरचनाएं सभी कार्यक्रम के लिए प्रौद्योगिकी प्राप्त की जाएंगी। सीजीआई में देखा गया बड़ा स्वायत्त मानवरहित विमान एक मानवरहित लड़ाकू बमवर्षक विमान के रूप में बनाया जाएगा, जिसका अधिकतम प्रक्षेपण वजन 2.5 से 3 टन, एक बड़ा आंतरिक हथियार और एक उच्च शक्ति वाला 25 किलोन्यूटन टर्बोफैन इंजन होगा। ट्विन इंजन कॉन्फ़िगरेशन में PTAEW turbojet engine Cats Warrior को शक्ति प्रदान करेगा, जिसकी सर्विस सीलिंग 30,000 फीट होगी और यह 500 से 600 किलोग्राम का पेलोड ले जाने में सक्षम होगा।
वारियर को शत्रुतापूर्ण हवाई क्षेत्र में हमले के मिशन के लिए डिज़ाइन किया गया है और इसे 1 से 1.2 टन की पेलोड ले जाने की क्षमता और 40,000 फीट से अधिक की सेवा सीमा के साथ एक अलग 25 किलोन्यूटन टर्बोफैन इंजन द्वारा संचालित किया जाएगा। H A L CATS Warrior U A V H A L के combat air teaming system project के तहत एक मानव रहित हवाई वाहन है। कैट्स वॉरियर का विकास संयुक्त रूप से हाल और एक भारतीय startup New Space Research and Development Limited द्वारा किया गया है। विकासात्मक कार्य वर्ष 2019 में शुरू हुआ और कैट्स वॉरियर का एक पूर्ण पैमाने का मॉडल एरो इंडिया 2021 में प्रदर्शित किया गया था। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने परियोजना के लिए 400 करोड़ का प्रारंभिक निवेश किया था और पहली उड़ान 2024 से 25 में निर्धारित है। H A L CATS Warrior U A V H A L के combat air teaming system project के तहत एक मानव रहित हवाई वाहन है। कैट्स वॉरियर का विकास संयुक्त रूप से एच ए एल और एक भारतीय startup New Space Research and Development Limited द्वारा किया गया है। विकासात्मक कार्य वर्ष 2019 में शुरू हुआ और कैट्स वॉरियर का एक पूर्ण पैमाने का मॉडल एरो इंडिया 2021 में प्रदर्शित किया गया था। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने परियोजना के लिए 400 करोड़ का प्रारंभिक निवेश किया था और पहली उड़ान 2024 से 25 में निर्धारित है। H A L CATS Warrior U A V. H A L CATS Warrior U A V एक स्वायत्त मानव रहित हवाई वाहन है। इसे जमीन, विमान वाहक और एल सी ए तेजस, सुखोई तीस एम के और जगुआर गहरे प्रवेश वाले स्ट्राइक विमान जैसे मदरशिप से लॉन्च किया जा सकता है। मुख्य रूप से यह यूएवी भारतीय वायुसेना के लिए विकसित किया जा रहा है और भारतीय नौसेना के लिए एक छोटा संस्करण तैयार किया जाएगा। वॉरियर यूएवी स्ट्राइक मिशन उच्च संभावित लक्ष्यों पर हमला, टोही और निगरानी अभियान चलाने में सक्षम होगा। इसका युद्धक दायरा 350 किलोमीटर होगा और इसे जमीन, समुद्र और मातृपोतों से नियंत्रित किया जा सकता है। यदि आवश्यक हो तो कैट्स योद्धा लंबी दूरी के युद्ध अभियानों में लक्ष्य से टकराने के लिए खुद को बलिदान कर सकता है। कैट्स वॉरियर का डिज़ाइन बोइंग विंगमैन और काटोस वाल्किरी के समान है। ये दो H A L P T A E H A L H T F E turbofan engine द्वारा संचालित होगा। Warrior D R D O S A W smart anti airfield weapon के साथ साथ छोटी और लंबी दूरी की बी वी आर मिसाइलें ले जाने में सक्षम है। यह आधुनिक इलेक्ट्रो ऑप्टिकल सेंसर, एक सक्रिय इलेक्ट्रॉनिक स्कैन एरे AESA radar, एक जड़त्वीय नेविगेशन इकाई और एक जैमर से सुसज्जित है।